आपके अपने चैनल हंगरी स्पिरिट्स में कल के शो में खत्रों का खिलारी में अचानक से एक मोटरसाइकल पे हलमेट लिए हुए एक सीना प्रवेश करती है तो रोषचेटी बताते हैं कि कोई आ रहा है यानि कि न्यू एंट्री होती है जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि नई एंट्री बीच में वाइल कार्ड एंट्री होगी तो वो मुझे जब हेलमेट पैनके वो आई तो मुझे एकदम से बिग बॉस मराथी याद आ गया मुझे लगा कहीं समीता तो नहीं है विग वह मराथी में समीता गुवनकर जो है इसी तरह से उन्होंने एंट्री ली थी और बहुत सारे वो ऐसे मुझे से स्टन्ट गयरा काफी करती हैं माहिर है काफी लेकिन वो देखा हेलमेट उत्रा तो निकली शमीता शेटी तो घर में एक खुबसूर्थ हसीना का प्रवेश हो गया और आके सब लोग पहले मजाक मस्ती चलती है कि आप क्या फील करते हो शमीता शेटी के आने के बारे में ये रोही शेटी पूछते हैं उसके बाद अचानक धाम से पहला ही टास्क शमीता शेटी को दे रही है जाता है और पहले ही तो बैलेंस उसमें बनाना बहुत ही मतलब मेंट चीज है और बहुत कठिन है क्योंकि एक तरफ को पैर रखेंगे तो दूसरी तरफ को हो जाता है तो जैन इमाम तो पहली बार टास्क पूरा करी नहीं पहे थे उससे पहले और गिर गे थे बीच में ही तो लेकिन शमीता शे पहले चेहली नहीं पहले फारी नहीं पहले थे तो चार मिनेंट में ही टास्कूरों ने-खत्म कर दिया टिए तो हो भारती सिंh बहुत है तो क्या लगता है आते ही शमिता से टी बाहर हो जाएगी, नननना अईसा नहीं हो सकता है, तो शमिता से टी घर से बाहर नहीं होगी कूए Tabi to आई है वो फीर फंदा एक बार मिला तो ठीक है आगे जाके वो टास्क जरूर करुकर लेगी उनको देखे लगता है कि टास्क वो कर लेंगी ऐसी बात नहीं है क्योंकि ये भी टास्क पहली बार आते ही आपको टास्क मिल जाए और फिर भी उसने कैसे नहीं के टास्क पूरा के ये बड़ी बात है तो और भारती सिंग भी इतनी जल्दी नहीं जा सकती है तो बाकी जो बचे दो भाई उन में से कौन होगा य और गौर नहीं है दिल्ली बात दूर नहीं है तो आपको बात जल्द बता जल जाए तो एक तिल द-डन की वाचिंग वाचिंगे है थो एक आ खी heya कर दो कर दो